बिहार में अगले महीने तीन सीटों पर उप्चुनाओं होने बाले हैं और इसे लेकर भाजपा के साथ साथ कॉंग्रेस और आरजेडी जोड तोड की राजनीट में जोटी हुई है आपको बता दे कि अरणिया की लोगसभा सीट और जहानबाद और भभुव कुल लोगसभा सीटों पर आगामी 11 मार्च को चुनाओं होने बाले हैं और इन सीटों के लिए नामांकन की आखरी तारीक 20 फरबरी है तो ऐसे में जब इन सीटों पर चुनाओं कौन लड़ेगा इस बात को लेकर आरजेडी और कॉंग्रेस में घमासान मचा हुआ है आपको बता दे कि कौंग्रेस ने भभुआ विधान सबा सीट पर अपना दावाठों का है और वही आरजेडी ने कहा कि वो तीन सीटों पर चुनाओं लड़ेगी कौंग्रेस बिधायक दल की नेता सदा नंद सिंग ने कहा कि मैं पार्टी आला कमान से कहना चाहूँगा कि भभुआ में अपना उमेदबार उतारे वो राफ्टी जनता दल की भोला यादों का कहना है कि सीट पर हमारी पार्टी की मजबूत पैठ है खरूप चुनाओं से पहले जिस तरह पार्टी ओं में खीच तान चल रही है वो दोनों ही दलों के लिए मुश्की लिए खड़ी कर सकता है और ऐसे में इस लड़ाई का फायदा बिजेपी भी उठा सकती है SPN 9 नियोजरोम की रेपोर्ट